एकल सेल यूनिट सेल जो पिंड के अंतरगत क्रिश्टल का लगुत्तम आयतान यानि स्मालेश्ट वाल्यूम जिसकी परमाणू विवैस्था की पूर्णा वित्ती का पूरा प्रैटन होता है एकल सेल यूनिट सेल क्यालाता है अपूर्पता अलो्ट्रापी तापमान के प्रभाव से जिन धातों की क्रिश्टल संदशना में परिवर्टन हो जाता है जो एक से अधिक रूपों में पाई जाती है अलो्ट्रापिक धातों या पदार्द कैलाते हैं पदार्थ के इस गुण को अलोटॉपी कहते हैं, पदार्थ के विविन रूपों को अलोटॉपिस कहा जाता है, अपुरूप कहा जाता है, कर्ण सीमा, ग्रेन साइज, पदार्थ का अधिकान सुपयोगी भाग अविवस्थित धंग से एक दूसे के सटे हुए छोटे-छोट क्रिश्टलों या कर्णों की रूप में होता है, दो सटे हुए ग्रेनों के बीच की बॉंडरी या सीमा को ग्रेन बॉंडरी या कर्ण सीमा कहते हैं, आइनिक बॉंड परमाणों की इलक्टॉनिक संदशना होती है, यदि इनके सबसे बाहरी कक्ष में आठ इलक्टॉन होतो, दो इलक्टॉन होतो, जैसे ही ही हीलियम क्योंकि उसमें केवाल एक ही कक्ष में होता है, जैसे सोडियम का है, इसके बाहरी कक्ष में एक है, अंदर कक्ष में दो, सेंटर में टोटल कितने होते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आट, नौ, दस, से ग्यारा, और एक लाश्ट में रहाएगा, ठीक, तो यह यहाँ पर आपके पास क्या रहाएगा, सत्रह, तो यहाँ पर लाश्ट में यहाँ पर आठ होना अची है, लेकिन यहाँ पर है टोटल साथ, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, तो यह अपना एक इसको देता है, तो यह क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, और यह हो जाता है, माइनस, यदि सोडियम, एने 11, और सोडियम का सत्रह, यदि अंतिंग कच्छ में गरंसा एक और साथ इलेक्टॉन होते हैं, आपस में सहिव करते हैं, तो सिर्था के लिए सोडियम को अपना इक इलेक्टॉन खोना पड़ेगा और क्लोरिन एक इलेक्टॉन को प्राप्त करना पड़ेगा, ता कि दोनों के अम्तिं कक्षों में 88 एलक्टॉन रहे एक एलक्टॉन के पश्षाद सोडियम धनात्मक आयन बन जाता है और एलक्टॉन पाप्त करने के बाद क्लोरिन धनात्मक आयन बन जाता है ऐसे होने से सोडियम आयन एवं क्लोरिन आयन के बीच सकतिसाली एलक्टोसिटिक आकशन विक् compound बनाता है इस electrocetic bond को ionic bond कहते हैं ionic bond का दुसरा नाप electrovalent bond भी कहा जाता है second आते हैं covalent bond कुछ तत्वों के पर्माणों निकट के पर्माणों से एक या एक स्याधिक electron का साज़ा या sharing करते हैं इसके स्थिर electron की संद्जना प्राप्त करते हैं जैसे यहाँ पर देखते हैं देखते हैं कि nitrogen पर्माणों की संख्या साथ के सबसे बाहरी कक्ष में 5 electron और उसको 3 electron की आव सकता है ताकि octet को बन सके hydrogen के बाहर कक्ष में एक electron है जो एक और electron प्राप्त करना चाहता है इससी संद्जना को प्राप्त करने के लिए nitrogen और hydrogen का वहवार देखा गया है भिन भिन होता है nitrogen पर्माणू 3 पर्माणू और 1-1 electron का साज़ा करते हैं इसके बदले पर्माणू भी nitrogen पर्माणू से एक एक electron का साज़ा करते हैं इसके फल्सरूप ammonia योगिक NH3 बनाता है इस दसा में आयन भी नहीं बनते हैं इसके स्थिर पर साज़ित electron shared का धनात्म्यक नाभिक के बीच आकर्षन पैदा होता हैं hydrogen के 3 पर्माणू hydrogen के साथ electron को 3 जोड़ों के साथ साइक तो होते हैं इनमें से पर्तिक hydrogen पर्माणू एक एक electron के साज़े के लिए प्रदान कर रहा हैं इसको covalent bond या homopilar bond कहते हैं इस तरह ज़्यादा तरबंग ये गैस के अड़ों में पाया जाता है यहाँ पर देखिएगा ये साज़ा करते हैं दोई लग्टानों का धात्विक आयन धात्विक आयन संदशना ये विपरित आविशों के आयनों की कमी तथा पर्याप्त सही हो जाक लग्टानों की कमी ताकि वे covalent bond बना सकें इस आफसक्त को जन्म देती कि दो सहिधिक पर्मानु सायवजा कलक्टान का साज़ा करें धातों के पर्तेख पर्मानु की सायवजा कलक्टान ज़रात्मक क्लाउड बनाने में सायोग देते हैं Solidification धातों को द्रवी अवस्था से ठोज आवस्था में परिवर्तन को धातों का पिंडन या क्रिश्टली करण कहते हैं प्राया अधिकांस धातूं में उनके निर्मित प्रक्रम में अंतरगत एक या एक से अधिक रुपांतरण अवस्था पाई जाती है जब धातूं का तापमान क्रांतिक तापमान के नीचे हो जाता है तब स्थिर क्रिस्टली नाविकों उनके विकाज की चमता उत्पन हो जाती है ऐसे क्रिस्टली नाविकों को क्रिस्टलाइन नुकलिय या कॉरान्तिक नाविक कहते हैं यह डाइगराम में दिखाए गया है एक तरफ टैमपरीचर है solidification का temperature down की मन है यह द्राव वस्त है यह beginning और continue से time और temperature के बीच में यह diagram मुनाया गया जब द्राव धातु का तापमान क्रांतिक तापमान से नीचे आ जाता है तो इस्थिर crystal ये नाभिकों में उनका विकास की छमता उत्पन हो जाती है ऐसे crystal ये नाभिक को क्रांतिक या नुकलाई करते हैं क्रांतिक नाभिक की प्रक्रिया के फल सरूप solidification ignored होता है dendrite धातु के ठोसी करण की प्रक्रिया में विभिन रूपों से crystal ये प्राप्त होते हैं ये निर्भर करता है कि धातु के ठंडे होने की दर एवा मेटल के अधिमिस्राट या सुद्धी की मात्रा जाता हालात में साखा की रूप में ब्रांच या प्रेण की crystal प्राप्त होते हैं जिनको dendrite करते हैं crystal के बनने में उसका परमाणू अधिक्तम packing के घना तो लंबवद दिशा इसके वर्याम सवरूर लंबी साखाएं बनती हैं प्रथम सेर्णी अक्ष कहलाती है चोकि प्रथम सेर्णी अक्ष की लंबाई में बढ़ती है दितिय सेर्णी अक्ष की सेखाएं उनके edges से निकलती हैं एवां लंबवद दिशा में वर्यद्धी होती है तितिय सेर्णी की अक्ष से निकलती है इस प्रकार वर्यद्धी होती है कि अंत में dendrite crystal बनते हैं dendrite संदशना होने से धातू बार बार यह संकेत मिलता है कि ढलने के बाद धातू को ठीक से गरम विधी से उपचारित नहीं किया गया है dendrite संदशना की दुरबलता और विसंगता को यांतरिक उपचार से ही फोर्जिंग रोलिंग करके दूर किया जा सकता है यदि जमने के बाद धातू में homogeneity बढ़ना हो तो ये लाबदाहिक होता है dendrite संदशना section के विसे reaching करके दिखाई जाती है जो की सखाओं के बीच सभी gap भर जाता है केवल dendrite का ही junction और gain boundaries के रूप में दिखाई देता है solidification में क्या होता है यह जब पद्धती में अधिकता उस्मागती आवस्था में मुक्त औरजा के रूप में रुपांतरित होती है solidification प्राराम हो जाता है crystal की मुक्त औरजा द्राव आवस्था में होती है जब द्राव और ठोस आवस्था में मुक्त होते है तब उर्जा अतापमान के कारण परिवर्तन होता है